हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि स्वस्थ होंगे। मैं आदर्श स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rojgar Way में। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपकी परीक्षा के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, भारत के प्रमुख संगीत घराने। यह टॉपिक सभी परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है, खासकर SSC GD में प्रत्येक शिफ्ट में नृत्य संगीत अथवा घराने से प्रश्न बन रहे हैं। इन सभी प्रश्नों को ध्यान में रखते हुए नृत्य एवं संगीत एवं उनके नर्तक का वीडियो हमने पहले के वीडियो में पढ़ लिया है एवं आज के वीडियो में हम प्रमुख संगीत घराने को पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इस क्रम में हमारा पहला प्रश्न है, या पहले घराने को हमने लिया है ग्वालियर घराना। तो ग्वालियर घराना यह दोस्तों यह सबसे पुराना घराना है, ध्यान देंगे, ग्वालियर घराना यह सबसे पुराना घराना है एवं यह भी ध्यान देंगे सबसे बड़ा ख्याल घराना। जन्मदाता इसके कौन है? तो जन्मदाता उस्ताद नत्थन पीरबख्श को माना जाता है। ग्वालियर घराना का जन्मदाता उस्ताद नत्थन पीरबख्श को माना जाता है। ग्वालियर घराने में ख्याल गायकी, ख्याल गायकी की सभी विशेषताओं को अष्टांग गायकी के रूप में ग्रहण किया जाता है। अब ध्यान देंगे, यहाँ दो गायकी का जिक्र किया गया है, ख्याल गायकी और अष्टांग गायकी। मुझे लगता है इन दोनों के बारे में आपको जान लेना चाहिए। यदि पता है जिसको उसे उसके लिए तो बहुत बढ़िया, जिसे नहीं पता है वह ध्यान में रखें कि ख्याल गायकी किसे कहते हैं और अष्टांग गायकी कहते हैं किसे कहते हैं। तो पहला यदि हम ख्याल गायकी को देखें तो ख्याल गायकी इसका दोस्तों शाब्दिक अर्थ होता है ख्याल। ख्याल का अर्थ यानी कल्पना। गीत का यह वह प्रकार है जिसमें राग के नियमों की रक्षा करते हुए आलाप, तान, बोल तान, खटका, मुर्की, सरगम आदि विभिन्न अलंकारों द्वारा तबले के साथ गायक अपनी भावनाओं को जब अभिव्यक्त करता है तो ख्याल की रचना होती है। मुझे लगता है ख्याल के बारे में आप समझ गए होंगे। दूसरा जिक्र हुआ है यहाँ अष्टांग गायकी। अष्टांग गायकी क्या है? तो दोस्तों यह इसको आठ अंग यानी गायन के आठ अंग के रूप में इसे प्रदर्शित किया गया है। जैसे आठ अंग क्या क्या होते हैं, अष्टांग का अर्थ यानी आठ अंग। तो इसमें अष्टांग में स्वर, गीत, ताल और लय, अलाप, तान, मिंड, गमन और बोलतान, उपयुक्त आठ अंगों के समुचित प्रयोग के द्वारा ही दोस्तों राग को सजाया जाता है। मुझे लगता है कि आप ख्याल गायकी और अष्टांग गायकी को समझ लिए। आगे देखें हम आगे क्या दिया है इसके बारे में।
आगे इस इस घराने के प्रमुख गायक, इस घराने के प्रमुख गायक कौन हैं? तो प्रमुख गायक के रूप में हद्दू खां हद्दू खां, हस्सू खां, नत्थू खां, बालकृष्ण बुआ एवं इचलकरंजीकर इचलकरंजीकर, हद्दू खां, हस्सू खां, नत्थू खां, बालकृष्ण बुआ, इचलकरंजीकर। यह सभी हद्दू खां, हस्सू खां, नत्थू खां, यह सभी एक सा लग रहा होगा आपको। यह याद करने में काफ़ी आसानी होगी एक तरह से, ठीक है। आगे क्या दिया है इस बारे में, इसके बारे में? तो पंडित विष्णु दिगंबर, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर, ओंकार नाथ ठाकुर, विनायक राव, पटवर्धन नारायण पटवर्धन नारायण राव, व्यास और वीणा सहबुद्धे। कौन कौन? पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर, ओंकार नाथ ठाकुर, विनायक राव पटवर्धन, नारायण राव व्यास और वीणा सहस्त्रबुद्धे, यह सभी हैं। आगे हम देखें तो अगला घराना है हमारा किराना घराना। अगला है हमारा किराना घराना। तो किराना घराना, इसका नामकरण राजस्थान के किराना गांव, कहाँ के? राजस्थान के किराना गांव के नाम पर हुआ। स्थापना इसका नायक गोपाल द्वारा किया गया। इसका स्थापना किसने किया, यानी संस्थापक के रूप में इसे नायक गोपाल को माना जाता है। और राजस्थान के किराना गांव के नाम पर हुआ है। राजस्थान में किराना गांव है, उसी के नाम पे किराना घराना का नामकरण हुआ। या दोस्तों बीसवीं सदी की में लोकप्रिय या बीसवीं सदी को लोकप्रिय बनाने का श्रेय अब्दुल करीम खान, अब्दुल करीम खान और अब्दुल वहीद खान को दिया जाता है। बीसवीं सदी में लोकप्रिय बनाने का श्रेय इसे अब्दुल करीम खान और अब्दुल वहीद खान को दिया जाता है। आगे देखें इसके संदर्भ में हम आगे प्रसिद्ध गायक के रूप में इसके प्रसिद्ध गायक के रूप में पंडित भीमसेन जोशी, गंगूबाई हंगल, सवाई गंधर्व, सुरेश बाबू माने, प्रभा अन्ने, हीराबाई बाड़ोदकर, माणिक वर्मा एवं सुरेश बाबू माने। आगे हम देखें तो अगला है हमारा आगरा घराना। अगला है आगरा घराना, आइए इसके बारे में जानें। तो आगरा घराना का अन्य नाम दोस्तों रंगीला घराना, इसे अन्य नाम रंगीला घराना के नाम से जाना जाता है। स्थापना इसका दोस्तों हाजी सुजान खान, यह तानसेन के दामाद थे। हाजी सुजान खान जो थे यह तानसेन के दामाद थे। उस्ताद घग्गे खुदा बख्श संस्थापक या स्थापना इसका किसने किया या संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है? हाजी हाजी सुजान खान को। उस्ताद घग्गे खुदा बख्श दोस्तों यह तानसेन के दामाद थे। कौन? हाजी सुजान खान।
आगे हम देखें प्रसिद्ध गायक, प्रसिद्ध गायक इनके कौन, इनमें इनके कौन कौन से हुए? तो प्रसिद्ध गायक दोस्तों यह फयाज खान लताफत हुसैन, फयाज खान लताफत हुसैन खान, दिनकर काकिनी, सी आर व्यास। कौन कौन से? फयाज खान लताफत हुसैन खान, फयाज खान लताफत हुसैन खान, दिनकर काकिनी, सी आर व्यास और विजय किचलू। यह सभी आप ध्यान देंगे प्रसिद्ध गायकों को। आगे हम देखें, आगे है हमारा अगला घराना पटियाला घराना। पटियाला घराना दोस्तों इसकी स्थापना बड़े फतेह अली खान और अली बख्श खान ने की थी। इसकी स्थापना या संस्थापक कौन थे दोस्तों? तो बड़े फतेह अली खान और अली बख्श खान ने की थी। इसके प्रसिद्ध संगीतकार कौन कौन हुए पटियाला घराना के? तो बड़े गुलाम अली खान, अजय चक्रवर्ती, रजा अली खान। कौन कौन से? बड़े गुलाम अली खान, अजय चक्रवर्ती, रजा अली खान, बेगम अख्तर निर्मला, बेगम अख्तर, बेगम अख्तर निर्मला देवी, नैना देवी, परवीन सुल्ताना। कौन कौन? बेगम, पहले शुरू से देखें ये, बड़े गुलाम अली खान, अजय चक्रवर्ती, रजा अली खान, बेगम अख्तर, निर्मला देवी, नैना देवी एवं परवीन सुल्ताना। आगे हम देखें, यह हमारे पटियाला घराना से संबंधित थे। अगला है हमारा भिंडी बाजार घराना। दोस्तों यह भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण है, भिंडी बाजार घराना। तो भिंडी बाजार घराना, इसके स्थापना छज्जू खान, नजीर खान और खादिम हुसैन ने की थी। कौन कौन? छज्जू खान, नजीर खान और खादिम हुसैन ने की थी। इसके प्रसिद्ध संगीतकार के रूप में उस्ताद अमन अली खान, शशिकला कोरटकर और अंजनी बाई मालपेकर को जाना जाता है। प्रसिद्ध संगीतकार किसे किसे? उस्ताद अमन अली खान, शशिकला कोटरकर और अंजनी बाई मालपेकर को जाना जाता है। संस्थापक ध्यान देंगे छज्जू खान, नजीर खान और खादिम हुसैन ने किया था। आगे देखें इसके संदर्भ में हम, तो भिंडी बाजार दोस्तों गायकी में छात्रों को प्राकृतिक आवाज में गाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। भिंडी बाजार गायकी में क्या होता है? तो छात्रों को प्राकृतिक आवाज में गाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। गायकों ने लंबी अवधि तक अपनी सांस नियंत्रित करने में प्रशिक्षित गायकों के रूप में लोकप्रियता और ख्याति प्राप्त की। इसमें क्या हुआ दोस्तों? गायकों ने लंबी अवधि तक अपनी सांस को नियंत्रित करने में प्रशिक्षित गायकों के रूप में लोकप्रियता और ख्याति प्राप्त की। आगे देखें हम तो अगला घराना है हमारा दोस्तों दिल्ली घराना। तो दिल्ली घराना के बारे में हम पढ़ें। संस्थापक के रूप में इसे बहादुर शाह जफर के गुरु गुलाम हुसैन मियाँ अचपल, उन्हें मियाँ अचपल भी कहा जाता था, मियाँ अचपल बहादुर शाह जफर के यह गुरु थे। कौन? गुलाम हुसैन ने किया। प्रमुख शिष्य उनके कौन कौन से थे? तो प्रमुख शिष्य के रूप में तानरस खाने, शब्बू खान, उमराव खान, चांद खान, उस्मान खान, नन्हे खान, संगीत खान थे। कौन कौन? पुनः देखें आप, तान तानरस खाने, सब्बू खान, उमराव खां, चांद खां, उस्मान खां, नन्हे खां, संगीत खां। इस वीडियो को दोस्तों आप एक दो बार देखेंगे तो आप बहुत ही आसानी से इसे समझ लेंगे। प्रश्न आएगा, एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा। आगे हम देखें इसके बारे में क्या है। और हैं इसके, इनके शिष्य, और शिष्य के रूप में ये समन खां, मम्मन खां, बुंदू खां, नशीर खां, अहमद जहूर अहमद, कृष्णा बिष्ट दिल्ली घराने से बरेली, आगरा, पटियाला, उज्जैन जैसे घरानों का जन्म हुआ। आप ध्यान देंगे, यह इसे हम दूसरे मार्कर से हाईलाइट करके दिखा दें आपको। तो यह दिल्ली घराने से बरेली, आगरा, पटियाला, उज्जैन जैसे घरानों का जन्म हुआ, यानी मुख्य वो दिल्ली घराना था, उसी से इन सब सभी घरानों का जन्म हुआ। आगे हम देखें, अगला है हमारा रामपुर सहवास घराना। रामपुर सहवास घराना, इसके संस्थापक दोस्तों महबूब खान के पुत्र उस्ताद इनायत हुसैन को माना जाता है। संस्थापक के रूप में महबूब खान के पुत्र उस्ताद इनायत हुसैन को माना जाता है। रामपुर सहवासा घराना जो है यह दोस्तों उत्तर प्रदेश के शहरों में रामपुर और सहवास सहसवान में केंद्रित है। यह कहाँ? यह दोनों के नाम पे रामपुर एवं सहसवान। यह उत्तर प्रदेश का शहर है। यह दोनों रामपुर और सहसवान, यह रामपुर और सहसवान में केंद्रित है। दो जगहों को मिलाकर इसका नाम रामपुर सहसवान घराना हो गया। इसके संदर्भ में और हम जानें इसके अंतर्गत तो दोस्तों घराने के सबसे प्रसिद्ध गायक, इस घराने के सबसे प्रसिद्ध गायकों में मुश्ताक हुसैन खान, निसार हुसैन खान, गुलाम मुस्तफ़ा खान। कौन कौन से? तो मुश्ताक हुसैन खान, निसार हुसैन खान एवं गुलाम मुस्तफ़ा खान। और देखें हम गुलाम सादिक खान भी इसी घराने के और राशिद खान भी इसी घराने के हुए। हैदर खान, और ये शकुंतला नरसिम्हन। रामपुर सहवासन घराना यह उत्तर प्रदेश के शहरों रामपुर और सहवासन में, में केंद्रित है। इसके प्रमुख गायक हुसैन खान, मुश्ताक हुसैन खान, निसार हुसैन खान, गुलाम मुस्तफ़ा खान आदि प्रमुख हुए। आगे हम देखें, अगला है हमारा मेवाती घराना। कौन सा? मेवाती घराना। इसे दोस्तों जयपुर मेवाती घराना, जोधपुर घराना और मियाँ बंदे अली खान बीनकर घराना के नाम से भी जाना जाता है। इसके संस्थापक के रूप में घग्गे नज़ीर खान, वहीद खान एवं होलकर कोर्ट को इंदौर शिष्य में पंडित जसराज, मोतीराम, मणिराम एवं संजीव अभ्यंकर ये जो हैं संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। आइए इसके विषय में हम देखें। दोस्तों एक बात ये ध्यान देंगे, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने पंडित जसराज के नाम, पंडित जसराज के नाम पर सुदूर अंतरिक्ष में एक उपग्रह, माइनर उपग्रह का नाम रखा है। ठीक है, इसी खगोलीय संघ में ये पंडित जसराज के नाम पर एक अंतरिक्ष में एक माइनर ग्रह का नाम भी रखा गया है। ठीक है, तो ये पंडित जसराज को इसमें सबसे ज़्यादा ये पंडित जसराज के बारे में पूछा जाता है। तो ये पंडित जसराज आप ध्यान देंगे कि यह मेवाती घराने से संबंध रखते हैं। मोटा मोटी अब यही सबसे इम्पोर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है कि या तो मेवाती घराने से कौन संबंधित है तो पंडित जसराज ऑप्शन में दिए रहेंगे, या पंडित जसराज किस घराने से संबंधित है तो मेवाती घराने से। अगला हम देखें, या यह भी पूछ सकता है प्रश्न बना के इस नोट को, खगोलीय संघ ने पंडित जसराज या किसके नाम पर एक माइनर ग्रह का नाम रखा। अगला हम देखें, अगला है जयपुर अतरौली घराना। तो जयपुर अतरौली घराना जो है इसका अन्य नाम जयपुर घराना और अल्लादिया खान घराना है। संस्थापक के रूप में इसे दोस्तों उस्ताद अल्लादिया खान और मनरंग भूपत खान को जाना जाता है। आइए इसके विषय में और हम जानें। तो दोस्तों जयपुर अतरौली घराना अल्लादिया खान के परिवार में से उभरा। जयपुर अतरौली घराना जो था वो अल्लादिया खान के परिवार से उभरा, जो अतरौली, अतरौली कहाँ है? अलीगढ़ के पास से उत्पन्न हुआ और जयपुर में स्थानांतरित हो गया। आगे हम देखें, यह घराना दोस्तों ध्रुपद, यह घराना ध्रुपद परंपरा से विकसित हुआ, लेकिन इसे आमतौर पर ख्याल के लिए जाना जाता है। ख्याल के बारे में हम लोग समझ चुके हैं शुरुआत में ही। यह घराना ध्रुपद परंपरा से विकसित हुआ, लेकिन इसे आमतौर पर ख्याल के लिए जाना जाता है। अगला हम देखें, अगला इस संदर्भ में दोस्तों प्रसिद्ध गायक इसके कौन कौन हुए? तो प्रसिद्ध गायक में मल्लिकार्जुन मंसूर, केसर भाई केरकर, किशोरी अमोनकर, पद्म तलवकर, मोंगूबाई कुर्दीकर, अश्विन भिंडे एवं अश्विन भिंडे एवं श्रुति सदोलिकर श्रुति सदोलिकर। आगे हम जानें। अगला है हाँ बनारस घराना। यह यह भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार बार एग्जाम में पूछे जाना। तो इसकी नृत्य शैली कथक है और बनारसी ठुमरी एवं ख्याल गायन यहाँ की विशिष्ट पद्धति है। कौन कौन सी? बनारसी ठुमरी एवं ख्याल गायन यहाँ की विशिष्ट पद्धति है। आगे हम देखिए बनारस घराने के तबला वादकों की भी अपनी एक स्वतंत्र शैली रही। बनारस घराने के तबला वादकों की भी अपनी एक स्वतंत्र शैली रही है। प्रमुख संगीतज्ञ इसके कौन कौन से, आइए जान लें हम। प्रमुख संगीतज्ञ के रूप में सहनाई वादक के रूप में इसमें दोस्तों बनारस घराने से उस्ताद उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, पंडित राम सहाय मिश्र एवं तबला वादक के रूप में पंडित कंठे महाराज, पंडित अनोखे लाल, पंडित किशन महाराज एवं पंडित गुदई मह पखावज और मृदंग वादक। आप ध्यान देंगे, इससे एक प्रश्न ये भी तैयार हो रहा है आपका कि सहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, पंडित राम सहाय मिश्र, तबला वादक पंडित कंठे महाराज, पंडित अनोखे लाल, पंडित किशन महाराज एवं पंडित गुदई महाराज। आगे हम देखें, आगे पंडित मदन मोहन, पंडित भोलानाथ पाठक और पंडित अमरनाथ को सारंगी वादक के रूप में यह भी देखें। यह सभी दोस्तों यह जो वाद्य यंत्र है इसके आपको जो हैं इससे संबंधित यह भी आपका तैयार हो रहा है वादक। तो सारंगी वादक के रूप में शंभू सुमीर, गोपाल मिश्र, हनुमान प्रसाद मिश्र और नारायण विनायक को जाना जाता है। बनारस घराने में दोस्तों, तो बनारस घराने में ख्याल गायन, ख्याल गायन से कौन संबंधित थे? तो पंडित बड़े रामदास जी, पंडित छोटे रामदास जी, पंडित महादेव प्रसाद मिश्र। यह सभी आप ध्यान देंगे। बनारस घराना एक बहुत ही महत्वपूर्ण घराना है, इससे प्रश्न आना एकदम तय है, होता है। अगला हम ये ठुमरी गायिकाओं में रसूलन बाई या रसूलन बाई, बड़ी मोती बाई, सिद्धेश्वरी देवी और गिरजा देवी को जाना जाता है। ठुमरी गायिकाओं में कौन कौन? रसूलन बाई, बड़ी मोती बाई, सिद्धेश्वरी देवी और गिरजा देवी को जाना जाता है। आगे हम देखें, आगे लखनऊ घराना, आज के तेईस तारीख की शिफ्ट में इसी से पूछा गया था। तो लखनऊ घराना में दोस्तों अवध के नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में इसकी परंपरा की शुरुआत हुई। इसकी शुरुआत कहाँ? अवध के नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में इसकी परंपरा की शुरुआत हुई। नृत्य शैली दोस्तों इसकी कथक है, नृत्य शैली कथक है। प्रसिद्ध प्रतिनिधि और नर्तक पंडित बिरजू मजा बिरजू महाराज, प्रसिद्ध प्रतिनिधि और नर्तक पंडित बिरजू महाराज, आज के शिफ्ट में यही पूछा गया था। अछन महाराज, ईश्वरी प्रसाद, ठाकुर प्रसाद, ठाकुर प्रसाद वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह के दरबारी नर्तक थे। कौन? ठाकुर प्रसाद जो थे यह वाजिद अली शाह के दरबारी नर्तक थे। और देखें श्री बिंदादीन महाराज, श्री बिंदादीन महाराज, कालिका प्रसाद भैरव, मधुरिका सारंग, शाश्वती सेन एवं पंडित लच्छू महाराज की शिष्या कुमकुमधर, पंडित लच्छू महाराज की शिष्या कुमकुमधर। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह हमने महत्वपूर्ण घराने के बारे में पढ़ा, या सभी महत्वपूर्ण घराना। या दोस्तों इसका पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम ग्रुप पे डलवा देंगे, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। वहाँ से आप इस पीडीएफ को प्राप्त कर लेंगे और इस वीडियो को आप दो से तीन बार रिवाइज़ करेंगे, आपका यह तैयार हो जाएगा। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जिससे आपके जिनका जिनका अभी एसएससी जीडी का परीक्षा या अन्य ssccchsl का बचा है, वह इसे ज़रूर ध्यानपूर्वक दो तीन बार रिवाइज़ कर लेंगे, आपका यह तैयार होगा। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा यह आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।